जय हिंद। इस वीडियो में लोग IEX यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज कंपनी के बारे में बात करेंगे। पिछले दो दिनों से इस कंपनी के शेयर प्राइस में एक अच्छी खासी तेजी दिखी जा रही थी, लेकिन फिर आज इसमें गिरावट का दौर शुरू हो गया और यह जब मार्केट बंद हुआ तो इसका शेयर प्राइस गिरावट के साथ बंद हुआ। हालांकि जब ओपन हुआ था तो अच्छी खासी इसमें रिकवरी देखने को मिली, लेकिन शाम होते होते जब मार्केट बंद हुआ तो इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हो चुका था। आखिर किस कारण से ऐसा हो रहा है, इस वीडियो में हम लोग इसका जवाब ढूंढेंगे और साथ में यह भी बताऊंगा कि पिछले तीन माह से जो कंपनी के शेयर प्राइस में डाउन ट्रेंड शुरू हुआ है वो कब अप ट्रेंड में जाएगा, ताकि यह शेयर अपने हाई को ब्रेक कर सके, ताकि जो शेयर होल्डर है उनको मुनाफा हो। और यह भी बताऊंगा कि नए लोगों को भी इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ क्या है, तमाम चीज़ों पर विस्तार से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए इस कंपनी का मार्केट कैप। मार्केट कैप उन्नीस हज़ार सत्रह करोड़ रुपया, मतलब पेनी स्टॉक तो है नहीं, स्मॉल कैप से भी ऊपर की कंपनी है, इसको मिड कैप स्टॉक कह सकते हैं। शेयर प्राइस देखेंगे, शेयर प्राइस है दो सौ तेरह रुपये। हालांकि जब आप मार्केट खुला था तो यह दो सौ उन्नीस रुपये पर ओपन हुआ था और दो सौ उन्नीस रुपये इसका हाई भी रहा दिन भर का, लेकिन शाम होते होते यह गिरावट के साथ दो सौ तेरह रुपये पर बंद हुआ। हाई लगा चुका है तीन सौ उन्नीस रुपये का और यह हाई लगाया था दस दिसंबर को, दस और अभी मार्च शुरू हो गया, लगभग तीन माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस हाई लगाने के बाद जो नीचे की तरफ लुढ़का है तो नीचे ही ट्रेड कर रहा है, मतलब अभी तक हाई को ब्रेक नहीं कर पाया। हालांकि बीच बीच में शेयर प्राइस उठने का प्रयास जरूर किया, हाई के बहुत करीब तक आया, लेकिन हाई को ब्रेक नहीं कर पाया है। इसी बीच आईसीआईसीआई जो डायरेक्ट है, जो एक ब्रोकरेज हाउस है, इसने इस कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर टारगेट दिया है दो सौ बत्तीस रुपये का। देखिए, कोई भी ब्रोकरेज हाउस जब किसी कंपनी के शेयर प्राइस का टारगेट देता है तो उससे एक पॉजिटिव सेगमेंट आता है इस पार्टिकुलर स्टॉक के प्रति, उसके बाद शेयर प्राइस में थोड़ी बहुत तेजी देखने को मिलती है। थोड़ी बहुत तेजी देखने को मिली भी, लेकिन फिर आज इसका शेयर प्राइस लुढ़क गया और दो सौ तेरह रुपये के आसपास आ गया है। यहाँ समझेंगे आप, एक सप्ताह का रिटर्न इसका दस पॉइंट चार चार है, पॉजिटिव में दिखा रहा है, लेकिन एक माह का रिटर्न देखिए माइनस साढ़े नौ परसेंट अभी भी निगेटिव में है। हालांकि अगर शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जैसे जल्दी से जाना शुरू कर देता है तो बहुत जल्द एक माह का रिटर्न इसका साढ़े नौ परसेंट निगेटिव में दिखा रहा है, बहुत जल्द यह भी पॉजिटिव में हो जाएगा। एक एक सप्ताह का रिटर्न तो पॉजिटिव में है ही और साल भर का रिटर्न भी इसका पॉजिटिव में ही है। अब यहाँ समझेंगे इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है दो सौ अठारह रुपया है। अभी देखिए, अभी तक तो दो सौ उन्नीस रुपया पर ओपन हुआ ही था, लेकिन लुढ़क कर नीचे आ गया, इसलिए यह जो पहला रेजिस्टेंस लेवल अभी तक बरकरार है। और इसका जो दूसरा रेजिस्टेंस लेवल दो सौ तेईस रुपया, तो अगर इस कंपनी का शेयर प्राइस अपने सेकंड रेजिस्टेंस लेवल को पार कर जाता है तब आराम से इसका जो आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने टारगेट दिया दो सौ बत्तीस रुपये का वो पूरा हो जाएगा। इसका जो सपोर्ट लेवल है दो सौ पाँच रुपये का है, अगर यह नीचे आता है तो आ सकता है दो सौ पाँच रुपये तक, और दूसरा जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एक सौ संतानवे रुपये तक आ सकता है। हालांकि आर एस I देखेंगे तो आर एस I चौवालीस है और ऊपर जा रहा था, लेकिन चूंकि शेयर प्राइस में आज गिरावट शुरू हुआ तो फिर आर एस I थोड़ा सा लुढ़क कर, मतलब आर एस I में डाउन ट्रेंड शुरू हो गया। आपको पता है कि आर एस I जब नीचे जाता है तो शेयर प्राइस भी नीचे जाता है और आर एस I जब ऊपर जाता है तो शेयर प्राइस भी ऊपर जाता है। अभी तो कायदे से होना यह चाहिए था कि आर एस I को ऊपर ही जाना चाहिए था, आर एस I ऊपर जाता तो शेयर प्राइस भी ऊपर ही जाता, लेकिन कारण समझिए कि किस कारण से ऐसा हो रहा है, समझेंगे। सबसे पहले तो मार्केट का मूड ठीक नहीं है। आपको पता है कि रसिया और यूक्रेन का जो वार चल रहा है यह इतना ज़्यादा तनावपूर्ण हो गया है कि पूरे दुनिया का बाजार का यही हाल है, और इस तनाव के चलते इसमें सेलिंग प्रेशर अधिक देखने को मिला। आज इस पर्टिकुलर इस कंपनी के बारे में बता रहा हूँ, इसमें आज आप देखेंगे तो मतलब बाई करने वाले लोग थे सिर्फ साढ़े आठ लाख और सेलिंग करने वाले लोग थे साढ़े तेरह लाख। मतलब सेलिंग प्रेशर इसमें अधिक था। और जब भी किसी कंपनी में सेलिंग प्रेशर अधिक होता है तो उसका शेयर प्राइस डाउन जाता है। हालांकि फंडामेंटल कंपनी का ठीक है, आप देखेंगे कंपनी का रेवेन्यू, प्रॉफिट, असेट्स यह तीनों क्वार्टर टू क्वार्टर और असेट्स जो साल दर साल बढ़ता है बढ़ता जा रहा है। फंडामेंटल में कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी के ऊपर कर्जा भी सिर्फ नाम मात्र का, सिर्फ ग्यारह करोड़ कर्जा है। और यह भी देखेंगे तो क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी कम करते जा रही है, कम, कम करके ये ग्यारह करोड़ पर आई है, अगला क्वार्टर में यह भी नहीं रहेगा। कंपनी डिविडेंड भी देती है, डिविडेंड साल में एक बार तो देती ही देती, किसी किसी साल में दो बार भी डिविडेंड देती है। पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में दो बार डिविडेंड दिया था इस कंपनी ने, और इस साल भी फरवरी में ही पिछले माह में ही कंपनी ने डिविडेंड दिया है एक रुपया प्रति शेयर। हालांकि कंपनी मतलब पेनी स्टॉक तो नहीं है, पेनी स्टॉक से ऊपर की कंपनी, तो इसको डिविडेंड थोड़ा बढ़ा कर देना चाहिए था, लेकिन एक रुपया का डिविडेंड कोई समझ में नहीं आता है। इस कंपनी में देखिए प्रमोटर्स नहीं है, मेन दिक्कत यही है। सारा का सारा शेयर्स पब्लिक डीआईआई और एफआईआई वालों के पास पड़ा हुआ है, हालांकि थोड़ा बहुत और ब्रोकरेज हाउस के पास है। पब्लिक के पास इक्यावन पॉइंट जीरो दो प्रतिशत की हिस्सेदारी है, डीआईआई वालों के पास सत्रह पॉइंट छः छः प्रतिशत और एफआईआई वालों के पास इकतीस पॉइंट जीरो एक प्रतिशत की हिस्सेदारी है। मतलब हिस्सेदारी के मामले में अगर प्रमोटर के पास थोड़ी बहुत भी हिस्सेदारी होती तो ज़्यादा मजा आता। अगर ओवरऑल इस कंपनी के बारे में अब आपको बताएं तो कंपनी ठीक है, कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करती है अर्थात पावर सेक्टर का भारत में भविष्य है, और अब यह कंपनी रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी कदम रखने जा रही है, तो उससे भी काफ़ी तगड़ा मुनाफा होगा आने वाले समय में इस कंपनी को और इस कंपनी के शेयर होल्डर्स को। तो अगर आप ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं तो बेशक इंतजार कीजिए, नुकसान में बेचने का कोई फायदा नहीं है। मार्केट के सेंटीमेंट के चलते इस कंपनी का शेयर प्राइस नीचे जा रहा है, कंपनी में कोई दिक्कत नहीं है, फंडामेंटल भी ठीक है और इसका आने वाला बिजनेस मॉडल भी ठीक है और फ्यूचर भी ठीक है। और अगर नए लोग हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बेशक अभी इस कंपनी से दूर ही रहिए, क्योंकि आरएसआई अभी देखिए चालीस के नीचे आ जाएगा तब आप लेने के बारे में सोचिएगा, इस लेवल पर बिल्कुल नहीं सोचिए और कम से कम इस माहौल में बिल्कुल नहीं सोचिए। मैं सिर्फ इस स्टॉक की बात नहीं कर रहा हूँ, आप किसी भी स्टॉक से फिलहाल एक, एक, कम से कम एक सप्ताह तक दूरी बना के रखिए। और अगर आप मुझसे जुड़कर पर्सनली मुझसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं, मुझसे कोई बातें करना चाहते हैं, तो आप इंस्टाग्राम पर मुझको फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो मुझसे comment में भी पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।